डिसीज़न आज भी है ना देश के लिए इतने भलेकार है कि उनके जैसे डिसीज़न है ना कोई नहीं ले सकता।
मनमोहन जी तो प्रधानमंत्री नहीं थे प्रधानमंत्री तो सोनिया गांधी थी पीछे से।
मोदी जी का ही स्टेटमेंट था, था कि मनमोहन सिंह जी जो है ना नहाते भी रेनकोट पहन के हैं जो उन पे कोई दाग नहीं लगा आज तक।
भारत जोड़ो यात्रा बहुत अच्छा कदम है परंतु जो वो कदम उठा रहे हैं उसे समझ नहीं है।
अब लोगों के दिमाग में ऐसा भर दिया है कि मतलब हिंदू मतलब बीजेपी ठीक है ना? Congress मतलब मुस्लिम की सपोर्टर।
ये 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 मोदी हर जगह गलत डिसीज़न लेते हैं तो बार बार हमारी देश की जनता उनको चुनकर ला क्यों रही है? और पूर्ण बहुमत के साथ।
आपने राहुल गांधी को ही सांसद बनाया आप बता रहे हैं अमेठी से आ रहे हैं। और आप इतना विरोधाभास
हमने, हमने नहीं हमारे फादर की समझ से Congress के नाम पे अमेठी जानी जाती थी।
कम से कम अगर वो भारत जोड़ो यात्रा कर रहा है बंदा।
जोड़ नहीं तोड़ा क्यों? आज ऐसी नौबत क्या आ गई कि जो है जो जोड़ने की स्थिति पैदा हो गई।
मोदी मोदी साहब ने इतना भेदभाव पैदा कर दिया समाज में धर्म में जाति में इसलिए जोड़ने की स्थिति आ गई। मजबूरी होगी जोड़ना।
ऐसा है उसकी मजबूरी क्यों बनी? सत्तर साल तक इन्हें हथेली पर रखा उनने हाथ के नीचे कर दिया तो गलत हो गया।
आप, आ, आपको क्या लगता है? भारत जोड़ो यात्रा
मैं भारत जोड़ो यात्रा बहुत अच्छा कदम है परंतु जो वो कदम उठा रहे हैं उसे समझ नहीं है।
अच्छा चौबीस में किसको लाएँगे? चौबीस में क्या लग रहा है? कौन कौन टक्कर?
मोदी आएगा।
जब तक हिंदुत्व हमारे दिमाग में है तब तक बीजेपी को कोई हटा नहीं सकता। बस। काम हो काम हो या ना हो बेरोजगारी चाहे रहो आज भी क्रूड ऑयल चाहे फ्री मिले लेकिन हमसे पैसे ये ज़्यादा लेने हैं। कुछ भी हो हिंदुत्व हमारे दिमाग में है ये जब तक नहीं जाएगा सरकार कोई नहीं आएगी दूसरी।
एक बात एक बात मेरा प्रश्न है 2000 सर आपसे भी है आपसे भी है जितने लोग खड़े हैं हम ये पूछ रहे हैं कि 2014 से पहले ऐसी भावना क्यों नहीं आती थी? तो सब तो साथ रहते थे।
अब लोगों के दिमाग में ऐसा भर दिया है कि मतलब हिंदू मतलब बीजेपी ठीक है ना? Congress मतलब मुस्लिम की सपोर्टर।
राम मंदिर में आप ये बताइए हम जितने हिंदू खड़े हैं कितने वहाँ चिराग जलाने गए? गया तो नहीं कोई? अपने यहाँ जो मंदिर है उसमें नहीं जाते हैं हम हिंदू। लेकिन जब उन्होंने कहा कि राम मंदिर बनेगा तो हम हिंदू के नाम पे खड़े हो जाते हैं ये नहीं देखते उससे देश का नाश होगा या क्या होगा। वो चीज़ हमारे दिमाग से हट जाती है।
हिसाब से राम मंदिर बनना चाहिए था कि नहीं बनना चाहिए?
नहीं देखो ये एक राम मंदिर बनना चाहिए। राम मंदिर बनना चाहिए क्योंकि वो अपनी धरोहर है और वो अपने सांस्कृतिक से जुड़ी हुई है। लेकिन एक एक धर्म के नाम पे आप राजनीति करके गुमराह करके किसी को आप आगे आ रहे हो वो एक नहीं है कि आप पर्टिकुलर आप राजनीति के हिसाब से अपने आगे आके आपने देश का विकास किया है। देश का विकास कहाँ हो रहा है?
देश का विकास कहाँ हो रहा है? मानते हैं वो अपनी धरोहर है, उसको आना चाहिए और बनना भी चाहिए, क्योंकि ऐसी इससे अपने क्या अर्थव्यवस्था भी मजबूत होती है, सभी चीज़ मजबूत होती है। देश में बाहरी बाहर से आने वाले भी है ना, उन पे भी अच्छा प्रभाव पड़ता है कि ऐसी बिल्डिंग है यहाँ पे श्री राम का जन्म हुआ था।
और और आपको पता है आज के
वो एक राजनीतिक व्यू से नहीं देखना चाहिए, उसको एक धार्मिक व्यू से देखना चाहिए।
और आज के टाइम में जो है ना, मोदी जी कहते हैं कि हमने भेदभाव ख़त्म कर दिया, हमने ये चीज़ ख़त्म कर दिया देश से। और पहले आपने ये मोदी जी का ही स्टेटमेंट था, था कि मनमोहन सिंह जी जो है ना, नहाते भी रेनकोट पहन के हैं, जो उन पे कोई दाग नहीं लगा आज तक।
इधर इधर आ जाओ ना।
तो वो सही थे, अपनी जगह सही थे, लेकिन कुछ थे सरकार में आते हैं, कुछ गलत भी होते हैं। लेकिन मनमोहन जी के लिए उनका भी ये कमिटमेंट था कि वे रेनकोट पहन के नहाते हैं, कि उन पे भीगते नहीं, कोई भी आरोप नहीं है मनमोहन जी पे। तो जब मोदी जी ये कह रहे हैं,
तो मनमोहन जी तो प्रधानमंत्री नहीं थे। मनमोहन जी तो प्रधानमंत्री नहीं थे। प्रधानमंत्री सोनिया गांधी थी पीछे से।
वो तो
क्या बात कर दी? हम बोलते हैं, खुले दिल से बोलते हैं, किसी भी स्टाफ को, किसी भी जगह को, किसी भी इंसान को पूछ दो, मनमोहन सिंह सिर्फ़ मूर्ति थे। हाँ।
उनके डिसीजन आज भी है ना देश के लिए इतने भलेकार है कि उनके जैसे डिसीजन है ना कोई नहीं ले सकता।
मीडिया आज ही तो नहीं है। मीडिया डर रही है। अगर मीडिया अगर सही हो जाए ना अगर मीडिया सही हो जाए तो किसी की भी सरकार हो किसी की भी सरकार हो चाहे बीजेपी Congress की हो वो सब सुधर
आज जो हम आप
आ, आज इतना परिवर्तन हुआ है कोई भी पड़ोसी देश चाहे वो पाकिस्तान हो चाहे चाइना हो हमारे साथ कुछ भी गलती करता है तो नेता नहीं बोलते हमारे देश की जनता कहती है कहती है कि हमला करो। कैसे कहती उस जानती है आज हमारा देश मज़बूत हुआ है। सन बासठ में ऐसा नहीं बोलते चुपचाप बैठ गए पीछे हो गए बैठ गए। लेकिन अब क्या कहते हैं हमला कर दो पाकिस्तान हो चाहे चाइना हो। ये है प्रूफ जो कि जनता खुद बोलती है आप सब भी बोलेंगे। कुछ भी होगा कहोगे?
पहली बात कि अभी के टाइम में कोई भी देश किसी पर हमला करेगा ही नहीं।
आ, आप, आपका मतलब सत्तावन अट्ठावन में अपने जितने भी शहीद हुए, अपने सैनिक जितने भी शहीद हुए, उनका कोई अस्तित्व नहीं रहा।
ये होगा ही नहीं। क्योंकि सब मज़बूत है कोई किसी पर हमला नहीं करेगा वो सब बस एक राजनीति है।
आपका कहना मतलब ये है।
नहीं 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 इन, इन, इन ये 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 इनका एक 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 बात मैं भी थोड़ा सा बड़ा कर रहा हूँ। 1999 का जब कारगिल युद्ध हुआ था उसके बाद स्थिति गड़बड़ हुई थी थोड़ी सी ये मानना पड़ेगा।
बदल गई है।
हाँ हुई है, लेकिन
हुई है।
किसी भी देश से मैं तो ये सीधे कहता हूँ हमारे जो दर्शक देख रहे हैं किसी भी देश में किसी भी परिवार में जब विरोधाभास होता है और लड़ाई होती है दोनों पक्षों का नुकसान होता है। उसमें यह नहीं कह सकते कि हाँ एक ही पक्ष का नुकसान होता है। तो इस बात से इत्तेफाक रखना पड़ेगा।
नहीं नहीं, मैं ये नहीं कहना चाहता हूँ। आज का माहौल हो गया है सबसे ज़्यादा हिंदू मुस्लिम का।
भैया कट गया ये। ये चीज़ रह नहीं गया। ये नहीं ये चीज़
जनता के बीच में नहीं है। जनता जानती है कि ये एक राजनीतिक पहलू है। जनता ये जानती है ये एक राजनीतिक पहलू है। आज विवाद देख लो, सबसे ज़्यादा विवाद टीवी पे मिलेगा। एक लास्ट वो चड्डा, वो कौन सी पठान पिक्चर आई है उसके बारे में, है ना? क्योंकि विवाद है यही है, राजनीतिक विवाद को केवल दो ही चीज़ चलती है, कहते राजनीतिक विचार चला दो, आज पानी महंगा क्यों हुआ, आज खाना महंगा क्यों हुआ, बस ये विवाद चला दो। लेकिन है ना, शिक्षा के ऊपर, शिक्षा के ऊपर कोई विवाद नहीं होता।
एक मिनट भाई,
इस पे हम काउंटर ले लेते हैं।
एक मिनट। गेहूं हम आप पैदा करते थे, हम भी गांव से हैं, गेहूं पैदा करते थे छः रुपये सात रुपये किलो बिकता था। आज गेहूं की कीमत तेईस रुपये चौबीस रुपये पच्चीस रुपये गांव के गांव के बनिया जो साइकिल लेके घूमते हैं, गांव गांव तौलाते हैं, जो कांटे के रेट है कुछ और अलग है। हम्म? तो ये सरकार जो है यहाँ से बना के दे देगी नहीं।
एमआरपी कोई भी डिसाइड नहीं करी है सरकार, आज तक एमआरपी कोई भी डिसाइड नहीं करती है।
हम
मिनिमम जो शुल्क होता है, जो एक सरकार पर्टिकुलर देना चाहती है, वो अभी तक इतिहास में कभी भी नहीं हुआ भारत में कि वो फिक्स कर पाए। ये मोदी ने तो 2014 में भी यही कहा था कि हम फिक्स करेंगे, लेकिन नहीं कर पाए।
ये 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 मोदी हर जगह गलत डिसीजन लेते हैं तो बार बार हमारी देश की जनता उनको चुनको ला क्यों रही है और पूर्ण बहुमत के साथ? ऐसा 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 मैंडेट किसी को मिला था?
है एक निम्न परिवार का आदमी जो है, बच्चों का जीविकोपार्जन, कोई बाहर हो या घर पे हो, बच्चों का जीविकोपार्जन के अलावा उसके पास दस बीस लाख बैलेंस नहीं होता है। बच्चों का शादी विवाह करने के बाद जो है तो उस, उस उसका जो है जी,
जीएसटी का प्लान किसका था ये बताइए मेरे को,
ये तो कह रहे हैं जीएसटी का प्लान प्लान
प्लान किसका था? दो हज़ार दो हज़ार बारह में जब ये, ये मनमोहन सिंह ने इसको अप्लाई करने की कोशिश की, सबसे ज़्यादा विरोध करने वाले, जो नोटबंदी का भी सबसे ज़्यादा विरोध करने वाले बीजेपी के थे। अब ऐसे कैसे देख इतिहास आप देखो तो सही आपको है।
सर किस राज्य से आते हैं आप?
मैं राजस्थान से,
राजस्थान में माहौल जो है ठीक ठाक चल रहा है?
ठीक ठाक है बिल्कुल,
कल सोहना गए थे, उसके आगे राहुल जी थे, रूट बंद कर दिया गया था, ट्रकें रोक दी गई थी, लोग गाली दे रहे। वोटिंग कौन करता है? आम पब्लिक करती है। आज कोई नेता जाए और परेशान किए जाए, दुकान वाले दुकान न लगा पाए तो 500 गाली देंगे, बोले साले जाओ इलेक्शन आने तो तुमको हम बताता हूँ।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि आपके नेता एंबुलेंस को जाने देते हैं, नरेंद्र मोदी जी एंबुलेंस को जाने देते हैं और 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 और, और ये हाँ?
या भीड़ को जाने देते नहीं।
दिखाने के लिए टीवी में दिखाने के लिए है वो टीवी में दिखाने के लिए वो।
कहने का मतलब है, आप कह रहे हो कि कोई वहाँ पे बीजेपी की, ये कांग्रेस की कोई मीटिंग चल रही थी, मीटिंग जहाँ पे भी होती है, किसी की भी मीटिंग होती है, बाकायदा वहाँ पे जलसा लगता है, वहाँ वहाँ रूट चेंज होता है, सब जगह होता है, वहाँ पे भी भीड़ होती है तो ट्रैफिक होता ही है।
अच्छा आप।
The Front News. Please subscribe and press the bell icon.